नमस्ते, आज का जो विषय है हमारा वह है पत्रकारीय लेखन के विभिन्न रूप और लेखन प्रक्रिया। और इस पाठ में जो मुख्य बिंदु हैं जिन पर हम अलग अलग करके बात करेंगे वह है पत्रकारीय लेखन क्या होता है, समाचार लेखन, समाचार का ढांचा क्या होता है, उल्टा पिरामिड शैली, समाचार लेखन प्रक्रिया, फिर छह ककार क्या होते हैं, फीचर फीचर के बारे में जानकारी, लेखन प्रक्रिया, ढांचा उसका कैसा होना चाहिए, शैली और उसके बाद फिर विशेष रिपोर्ट क्या होती है, विचारपरक लेखन जैसे लेख, टिप्पणियाँ और संपादकीय, स्तंभ लेखन, संपादकीय लेखन, संपादक के नाम पत्र, लेख, साक्षात्कार, इंटरव्यू और अच्छे लेखन के लिए ध्यान रखने योग्य बातें। इन सभी बिंदुओं पर हम बात करेंगे और सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि हमें इस पत्रकारीय लेखन और उसकी प्रक्रिया आदि के बारे में जानने की आवश्यकता क्यों है। एक अच्छा पत्रकार या लेखक बनने के लिए हमें ज़रूरी है कि हम जानें कि विभिन्न जनसंचार माध्यमों में किस तरह से लिखा जाता है। अखबारों या पत्रिकाओं में समाचार, फीचर, विशेष रिपोर्ट, लेख और टिप्पणियाँ आदि प्रकाशित होती हैं और इन सबको लिखने के तरीके अलग हैं और उनका ध्यान रखा जाना चाहिए। समाचार लेखन में हमने पहले पार्ट में भी देखा था कि उल्टे पिरामिड शैली का उपयोग किया जाता है और समाचार लिखते हुए छह ककारों का ध्यान रखना ज़रूरी है। छह ककार क्या होते हैं वो आगे पढ़ेंगे। इसी तरह से फीचर लेखन होता है जिसमें हम शुरुआत कहीं से भी कर सकते हैं, उल्टी पिरामिड की ज़रूरत नहीं है। और विशेष रिपोर्ट अगर लिख रहे हैं तो उसमें तथ्यों की खोज और विश्लेषण पर जोर दिया जाता है। इसी प्रकार समाचार पत्रों में विचारपरक लेखन के तहत लेख, टिप्पणियों और संपादकीय लेखन में भी विचारों और विश्लेषण पर जोर होता है। तो पत्रकारीय लेखन जो है वो लेखन की दुनिया में आने की कोशिश करने वाले हर नए लेखन के लिए सबसे पहले यह समझना ज़रूरी है कि वह क्या है, कि पत्रकारीय लेखन क्या है, समाज में उसकी भूमिका क्या है और अपनी इस भूमिका को वह कैसे पूरा करता है। दरअसल अखबार या समाचार पत्र पाठकों को सूचना देने, जागरूक करने, शिक्षित बनाने और उनका मनोरंजन करने का दायित्व निभाते हैं। लोकतांत्रिक समाजों में वे एक पहरेदार, एक शिक्षक और जनमत निर्माता के तौर पर बहुत बड़ी भूमिका अदा करते हैं।
अपने पाठकों के लिए वे बाहरी दुनिया में खुलने वाली एक ऐसी खिड़की हैं, जिसके ज़रिए न जाने कितने पाठकों तक वे पहुँचते हैं और उन्हें देश, दुनिया, आसपास की घटनाओं से, विचारों से, मुद्दों से अवगत कराते हैं। तो अखबार या अन्य समाचार माध्यमों में काम करने वाले जो पत्रकार होते हैं, वे अपने पाठकों तक या दर्शकों या श्रोताओं तक जो भी समाचार किसी भी माध्यम से दे रहे हैं तो वे उन सूचनाओं को पहुँचाने के लिए लेखन के विभिन्न रूपों का इस्तेमाल करते हैं और इसे ही पत्रकारीय लेखन कहते हैं। पत्रकार कितनी तरह के होते हैं? पत्रकार तीन तरह के होते हैं। पहला पूर्णकालिक, दूसरा अंशकालिक, तीसरा फ्रीलांसर। फ्रीलांसर यानी स्वतंत्र। तो पहला पूर्णकालिक पत्रकार किसी समाचार संगठन में काम करने वाला नियमित वेतन भोगी कर्मचारी होता है। नंबर दो, अंशकालिक पत्रकार या स्ट्रिंगर। किसी समाचार संगठन के लिए एक निश्चित मानदेय यानी निश्चित पैसों पर काम करने वाला पत्रकार है। और तीसरा है फ्रीलांसर यानी स्वतंत्र पत्रकार, जो भुगतान के आधार पर अलग-अलग अखबारों के लिए लिखता है। पत्रकारीय लेखन के विभिन्न रूप और लेखन प्रक्रिया। इस पाठ का परिचय आप अल्पना वर्मा से सुन रहे हैं और यहाँ परिचय को हम समाप्त करेंगे अच्छे लेखन के लिए ध्यान रखने योग्य बातों के साथ। और जो इसके अलग-अलग रूप हैं पत्रकारीय लेखन के, उन पर विस्तार से हम एक एक करके अगले भागों में पढ़ेंगे। तो आइए जानते हैं अच्छे लेखन के लिए ध्यान रखने योग्य बातें क्या हैं। पहला, छोटे वाक्य लिखें। जटिल वाक्य की तुलना में सरल वाक्य संरचना को ही आप प्राथमिकता दें, वरीयता दें। आम बोलचाल की भाषा और शब्दों का इस्तेमाल करिए, क्योंकि आपको जनमानस से जुड़ना है। गैर ज़रूरी शब्दों के इस्तेमाल से बचें। शब्दों को उनके वास्तविक अर्थ समझकर ही उनका प्रयोग करें। अच्छा लिखने के लिए अच्छा पढ़ना भी बहुत ज़रूरी है। जाने माने लेखकों की रचनाएँ ध्यान से पढ़िए। अगला बिंदु, लेखन में विविधता लाने के लिए छोटे-छोटे वाक्यों के साथ कुछ मध्यम आकार के और कुछ बड़े वाक्यों का प्रयोग कर सकते हैं। इसके साथ ही साथ मुहावरों, लोकोक्तियों के प्रयोग से लेखन में आप रुचि भी ला सकते हैं, रोचकता बढ़ जाती है ऐसा करने से। अपने लिखे को दोबारा ज़रूर पढ़िए और अशुद्धियों के साथ-साथ गैर ज़रूरी चीज़ों को हटाने में संकोच मत करिए। लेखन में कसावट बहुत ज़रूरी है। अगला बिंदु, लिखते हुए यह ध्यान रखना चाहिए कि आपका उद्देश्य अपनी भावनाओं और विचारों, तथ्यों को व्यक्त करना है, ना कि दूसरे को प्रभावित करना। थोपना नहीं है अपने मत को।
अगला बिंदु, एक अच्छे लेखक को पूरी दुनिया से लेकर अपने आसपास घटने वाली घटनाओं, समाज और पर्यावरण पर गहरी निगाह रखनी चाहिए। उन्हें इस तरह से देखना चाहिए कि वे अपने लेखन के लिए उससे विचार ले सकें। और एक अच्छे लेखन में, एक अच्छे लेखक में तथ्यों को जुटाने और किसी विषय पर बारीकी से विचार करने का धैर्य भी होना आवश्यक है। अब जान लेते हैं कि पत्रकारीय लेखन और सृजनात्मक साहित्य लेखन में क्या भिन्नता है। पत्रकारीय लेखन का संबंध समसामयिक और वास्तविक घटनाओं और मुद्दों से है, जबकि साहित्यिक सृजनात्मक लेखन कल्पना को भी इसमें स्थान देता है। पत्रकारीय लेखन अनिवार्य रूप से तात्कालिक और अपने पाठकों की रुचियों और ज़रूरतों को ध्यान में रखकर किया जाता है, जबकि साहित्यिक सृजनात्मक लेखन में लेखक को काफ़ी छूट होती है। पत्रकारिता के विकास में जिज्ञासा का मूल भाव सक्रिय होता है। तो इसके साथ ही यहाँ इस पाठ का परिचय हम समाप्त करते हैं। आशा है आपको यह भाग अच्छे से समझ में आ गया होगा। धन्यवाद।